मैं आप सबसे आज के दिन एक जवाब चाहता हूँ आप सिर्फ एक नंबर बताओ कि कोई कितनी बार आपको ब्लोकूप बनाए तो तब जाकर उसके चैनल को आप अनसब्सक्राइब करोंगे कितनी बार सिर्फ एक नंबर तै करो मैं इंपॉर्टेंस उसका समझ लो तो मुझे भी टटी और पेशाब पीना पड़ेगा फिर अस्सलाम वालाइकुम वरहमतुलाही वबरकातु अल्हम्दुलिल्ह वस्सलातु वस्सलाम अला रसुलिल्ह वाला आलिही वस्हाबिह अजमीन अमाबाद इसकी बातों से तो आपको ऐसे समझ में आया होगा कि इसलाम में मुहमदご्यशाब पीना से खाया गया है और पाखाना खाना से खाया गया है यह है आपका मजभर, मसीर साहब यह है आपका मजभर, इस से अच्छा तो आप निकल जाओ वरना फिर पिशाब और पाखाना खाना पड़ेगा आपको ये वीडियो देखने के बाद तो अभी आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे कि इसलाम में फर्ज है याने कंपलसरी है जैसे कि इसलाम के अरकान पिलर्ज में से है आज मैं आपको एक सैंपल के तौर पर इस टॉपिक पर एक्सपोस करके बताना चाहता हूँ कि ये लोग किस तरह अपनी आउडियन्स को बेवकूव बनाते है हकीकत ये है कि पिशाब पीने की हदीश जईफ है गैसा बिचुदा है इस टॉपिक पर हर एक हदीश की पूरी डीटेल्स मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा पाखाना खाने के तालुक से तो जईफ हदीश भी नहीं है इरादे के बारे में एक हदीश है जो जईफ है मेरा चैलेंज है कि कोई भी सईईफ पेश करो कि नभी स्वाबा कमपैनियन्स मुहमद स्वाब की पिशाप पिया करते थे पेश करो और उनकी पाखाना खाया करते थे पेश करो और अगर नहीं है तो पॉबलिक स्टेटमेंट दो कि आपके पास कोई सही हदीश नहीं और अपॉलिजाइज करो इसलाम में तहारत सफाई की बहुत इंपॉर्टन्स है नमाज में जिसम पर कपड़ों पर और नमाज की जगा पर कोई भी नजासत यानि की गंदगी नहीं होनी चाहिए अगर आप उस गंदगी नजासत की लिस्ट देखो इसलाम में तो बिल्कुल टॉप पर आपको पिशाब और पाखाना मिलेगा और जो चीज गंदगी है नजासत है वो खाने के लिए हराम है इसलाम में सही हदीस में आता है कि मुहमेद सलीलासम जब भी टॉलिट के लिए जाया करते थे तो अपने साथ में पानी का टंबलर इदावत मिमाइन यानि अस्तन जी भी पानी का टंबलर ले जाते जिससे वो अपने आपको साफ किया करते थे आप बताओ साबिच शुदा प्रूविन चीज़ों को छोड़ कर अंप्रूविन स्टेटमेंट के बेसिस पर इतने बड़ी शक्सियत के ओपर इस तरह से एतराज उठाना क्या ये सही है ये बात हमारे क्रिशिन भाई बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं क्रिशिन स्कॉलर्स बताते हैं कि जीजस क्राइस के बारे में कुछ गेर मुनासिप चीज़ें जीसा कि आप देख सकते हैं जो गौसपल अफसेन थॉमस में दी हुई है वो चीज़ को वो नहीं मानते क्यों क्रिश्चन बाईबल के कैनानिकल बुक्स में से नहीं है शामिल नहीं है वो लोग उसे नहीं मानते हैं ये बात हमारे हिंदो भाई भी बहुत अच्छी तासे समझ सकते हैं कि वालमिकी रामायन के जो साथ कांड है उसमें जो साथवा कांड है उत्तरा कांड उसके अंदर राम के बारे में कुछ गेर मुनासिब चीज़ें मिलती है उ लेकिन इस्लाम में हम जब किसी हदीस को जाइव बोलते हैं, यानिकर वीक या मौज़ो बोलते हैं, यानिकर फैब्रिकेटड, तो प्रूफ की बुते हैं, अपनी बात को थाबित करने के लिए ये वेब साइट दिखा रहा है, लेकिन इब उसकी फेवरिट वेब साइट इस् इतराज उठाया है वो अब नहीं बता रहा है और जो फेमस फत्वा वेबसाइट जो टॉप सर्च रिजल्ट्स में से है इसलाम वेब वो नहीं बता रहा है क्यों मालुम है क्योंकि उन्हों ने इस हदीस को जईव कहा है और ये कहा है कि नभी मुहम्मद صلی اللہ علیہ السلام की पिशाब पाक नहीं थी वो ये वेबसाइट को बता कर कह रहा है कि इसमें बहुत दलील दी हुई है लेकिन ये वेबसाइट नहीं बता रहा है जो इस वेबसाइट के उठाएवे सवालों का जवाब 2011 से प्रूफ के साथ दे चुकी है इसे फत्वाश्वापिंग कहते है आप बताओ कि एक गुरूप की गलत राए को इस्لام की टीचिंग की तोड़ पर पेश करना कैसा है इन्हें इस बात को ऐसे पेश करना चीया था कि वो मुसलिम्स के एक गुरूप की राए के खिलाफ है वो ये नहीं कह सकता कि वो इस्लाम की खिलाफ है इसे academic honesty कहते हैं लेकिन ये लोग ये honesty नहीं रख सकते हैं क्यों मालम है? क्योंकि उनका पूरा narrative कॉलाप्स हो जाएगा कि इसलाम गलत है अब क्या होगा? कि वो मुसल्मानों के एक ग्रूप की राय के खिलाफ है एक मिसाल से समझते हैं एक ग्रूप है उनकी वेबसाइट भी है जो अपनी जोर्नल्स, रिसर्च पेपर्स, स्यूडो सांटिफिक रिसर्च, थियोरीज वगेरा के जरीए ये साबित करता है कि दुनिया चप्टी है अब अगर कोई इनकी मिसाल को देकर अपने फॉलोवर्स को कहे कि इसके साबित होता है कि साइन्स गलत है तो आप क्या कहूंगे आप ही कहूंगे कि ये शख्स अपनी और्डियन्स को बेवकूब बना रहा है क्यों? एक ग्रूप की राय को साइन्स की राय पेश करके साइन्स को रिफ्यूट करना ये तो ऑनिस्टी नहीं है ना अगर ये लोग इसलाम के दुश्मन अपनी दुश्मनी में भी इमानदारी रखें तो जो टॉपिक्स में इन्हें एक तिलाफ है उनकी दुकान का वन थर्ड स्टॉक एक तिहाई स्टॉक खाली हो जाएगा और ये रूल अगर वो बनाए के जईफ और मौजू हदीथ जूटी और फिक बातों को बुनियाद बनाकर इसलाम पे अतराज नहीं उठाएंगे तो उनकी दुकान का और वन थर्ड स्टॉक खाली हो जाएगा और जो बाकी वन थर्ड बचेगा जन्यून सवाल उनका हम लोग जवाब देंगे इन्शाला लेकिन बेवकुफी यहां खतम नहीं होती है आगे देखिए यानि जितने लोग जन्नत में जाएंगे मुसल्मान तो आपको जो पानी मिलेगा वो मुहमससाब की असल में वो पेशाब मुपारक होगा यार जहन्ऩं में कम से कम यह पेशाब तो नहीं मिलेगा लेकिन यह पेशाब कॉन पीएगा आप बताओ आप देखिए किस तरह आपने फॉलोर्स को बिखूब बनाते हैं यह लोग पहले तो ये बात किसी सही हदीस में नहीं है दूसरा कि अगर तालाब के पानी से चाई बनाई गई है तो क्या इसका ये मतलब निकलता है कि पुरा तालाब चाई से बढ़ा हुआ है ये कहा दिया हुआ है कि जन्नत में मुहम्मद صلی اللہ आसम की पिशाप पिलाई जाएगी कहा दिया हुआ है कहा दिया हुआ है चालिंज है उनके लिए लाओ लाओ या तो अप अपलड़ाइस करो या तो माफी मांगो मैं आप सबसे आज के दिन एक जवाब चाहता हूँ आप सिर्फ एक नंबर बताओ कि कोई कितनी बार आपको बेखूब बनाए तो तब जाकर उसके चैनल को आप अंसब्सक्राइब करोंगे कितनी बार सिर्फ एक नंबर तै करो तै करकर अपने पास ही रखो मैं अब आप से इसलाम के खिलाफ इन दुश्मनों के बेखूब एतरासों को डिबंग करनी की मैं एस सीरीज चला रहा हूँ जिस दिन आप अपने नंबर तक पहुँच जाओ उस दिन आप इन बेखूब बनाने वालों के चैनल को जाकर अंसब्सक्राइब करो और अगली बार यूट्यूब आपको अगर उनकी वीडियो सजस्ट भी करें न तो ये तीन डॉट्स दबा करके नॉट इंटरिस्टेट सिलेक करें और देखते रहिए मेरे साथ इन वीडियो को हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताके हमारी अगली वीडियो मिसना हो अब आईए देखते हैं इन सब हदीसों की अनाल्सिस अनाल्सिस बतान से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ ये लोग कहते हैं कि कोई तो इसलामिक स्कॉलर है जिसने इस हदीस को मौतबर कहा है रिलाइबल कहा है तो इस वज़ा से वो क्या कहते हैं कि हमें दोश नहीं दे सकते हैं हम तो स्कॉलर को कोट कर रहे हैं ये तो ऐसी मिसाल है जैसे डॉक्टर आपरेशन करता है किसी पेशन की डेध भी हो जाती है डॉक्टर ने बैस कोशिश की इस वज़ा से उसे सजा नहीं दी जाती इसे देखकर कोई डाकू जिसने मर्डर किया है वो कहते है वो डॉक्टर को सजा नहीं दी नहीं इसलिए मुझे सजा नहीं दे सकते हैं हम इन इसलाम के दुश्मनों से कहते हैं तुम इस्लाम को अटेक करने आयो ना, तुम्हारे पस तो प्रूफ होना जरूरी है, जरूरी है तुम्हारे पस प्रूफ होना, हमारे स्कॉलर्स अगर मिस्टेक करते हैं तो हम उनके साथ दलायल शेयर करते हैं, वो एकसेब भी करते हैं, अपना उपिनियन चेंज भी करते है ये हमारा internal issue है जब तुम अटक करने आया हो तो तुम्हारे पास इसलाम को अटक करने के लिए थोस प्रूफ होना चाहिए और प्रूफ नहीं है तो अपॉलजाइस करना होगा मैं प्रूफ दे रहा हूँ हदीस को क्यों जईफ है प्रूफ दे रहा हूँ आईए पहली हदीस से शुरू करते है इस पहली हदीस में आया है कि अम्हार एमन ने गलती से मुहमद सल्लीलासम की पिशाब पी ली और मुहमद सल्लीलासम ने फर्माया कि तुम्हारे पेट में कभी दर्द नहीं होगा लेकिन ये रिवायत मुनकते है जाइफ है इसकी सनद में रावी मिसिंग है सनद में ब्रेक है हुसैन बिन हुरैस जुनावी है इमार इबन हजर कहते है कि ये दस्वे तबके का रावी है बारा तबकों में से दस्वे तबके का रावी है आप देखेंगे कि तबे तबई के बात के जमाने का रावी है और वो बेहान कर रहे है याला बेन अता जो तबई है और जो दसवे तबई के रावी है उनकी तबई इन से मुलाख़ती नहीं हुई यानि कि कम से कम एक रावी मिसिंग है और रावी जब missing है तो ये बात साबित नहीं होती है chain बहुत मजबूत हो लेकिन बीच में से तूटी हुई है पानी का pipe बहुत अच्छा लगा हुआ है लेकिन बीच में connection तूटा हुआ है electric wire बहुत अच्छी quality का है लेकिन बीच में connection कट है तो क्या current पहुँचेगा या पानी पहुँचेगा समझने की बात है ये चीज़ साबिचुदा नहीं है ये सेम बात इस दूसरी हदीश में भी दी हुई है लेकिन ये हदीश सक्त जाइफ है क्योंकि इसकी सनद में एक मतरूक रावी है महादसीन ने इस रावी की हदीशों को तर्क कर दिया था ये चोड़ दिया था ये तीसरी हदीश देखिए इस हदीश में आता है कि प्रफ मुहमद صلی اللہ लाश्म ने उस बांदी से कहा ये पिशाब तुम्हारे ले जहन्नम की आंग से ढाल होगी शेक अलबानी कहते हैं कि ये जो आखरी हिसा इस हदीश का ये शाज है और ये रिवाएट जो मसन्नफ अब्दुर्जाक में आती है इबन जुरैट से वो हदीश मुरसल है मतलब कि एक आखरी हिसा जईफ है गहर साबिश चुदा है यानि कि मुहमद से उनके पिशाप पीने के तालुक से कोई फजीलत थाबिश नहीं है उपर का हिस्सा अगर सही भी हो तो बांदी ने वो गलती से पिया वो बेड पैन जैसे मामला था उसने गलती से पिया और गलती इसलाम के अदर माफ है लेकिन इस बारे में दलील की रोश्णी में अगर आप सही बात जानना चाहते हैं तो शेक शुएब और नौत ने अबुदाउट के अपनी चेकिंग में बताया है कि इस हदीश का जो शुरू का हिस्सा है वो भी थाबित नहीं है यानि कि पूरी के पूरी खडिश जाइफ है क्योंकि इमार बित उमैमा ये राविया जो इस हदीश के अंदर है उनके बारे में में अलाविया गैर मारूफया है इमाश्या बनहुदाजर ने कहा है लातऔरफ यानि कि वो जानी जाती नहीं है और इसे सिर्फ इमाम इबन हिबान ने मौत बर कहा है और महादसीन के नसदीख अगर इमाम इबन हिबान अकेले होते हैं किसी को मौत कहनेमें تو वो बात काफी नहीं है वो मानी नहीं जाएगी मतलब कि ये हदीथ पूरी के पूरी जईईफ है ये बात जाधा स्ट्रॉंग है फिर भी अगर कोई आर्ग्यू करता है कि नहीं तो शेक अलबानी का जो व्यू है कि लास्ट लाइन जिसमें फजीलत आई है वो जहीफ है वो भी एक व्यू है जिस किसी तरह से आप देखो पिशाब पीने की कोई फजीलत थाबित नहीं होती पिशाब पीने के तालुक से कोई बात यहां नहीं मिलती कोई मुहमद स्लीलासम के घर के बाहर लाइन नहीं लगी होती थी के लोग आया हैं पिशाब लेने के लिए आपके पास कोई एक साही हदीथ माजूद नहीं है जिसके अंदर ये बात दिया हो कि सहाबा पिया करते थे ये चौती हदीथ भी बताई जाती है जिसमें दिया है अनस बिन मालिक रदिलानु के घर के कुए में मुहम्मद अल्यासम ने पिशाब किया लेकिन ये हदीथ जाइफ है गैसा भी चुदा है क्यों क्योंकि इसके एक रावी है अबैदुल्ला बिन नुमान इल्मिन करी जिसकी कोई तौसिक नहीं मिलती यानि कि वो रावी अन्नोन है बलके मुहम्मद अल्यासम की तालीम तो ये है कि जो नहाने की जगा है जहां ठहरा रदिलान हुने एक एरादा किया कि मुहम्मद अल्यासम का पाखाना वो खाएं लेकिन ये नहीं बताया जाता है कि ये हदीथ जईफ है बलके यहां तक काके इमाम जहभी ने अपनी किताब मेजान अलाइतदाल में इसी हदीथ का हवाला दे कर कहा है कि इसहाब बिन सल्त ज जईफ में शुमार किया है आखिर में एक सवाल में जहन में आ रहा है कि ये सब बाते इतनी सिंपल है जो बाते मैंने कही ये कोई बहुत बड़े जीनियस को समझ में आई यह ऐसा नहीं है बहुत सिंपल सी बाते हैं ये लोगों को बाते क्यों नहीं पता है ये लोगों को आँखे अंधी नहीं हैं, उनके दिल जैसे के अंधी हो जाते हैं, उनके उस तास्ब और उस नफरत की वज़ा से, मैं लोगों से अपील करता हूं कि हम सब को इनसाफ से काम लेना चाहिए, हम सब को सचाई की तलाश करनी चाहिए, जो सच है और सही बात है उसे कुबूल भी क करना चाहिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, ये अंधी नफरत को खतम करिये, आईए हम सब सची बात को देखकर उसे कुबूल करें, शुक्रिया, असलावने का अबतुलाब